यहाँ हमें 4.8 को 10 से डिवाइड करना है। अब इसको डिवाइड करने के लिए पहले तो हम इस डेसिमल को फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लेते हैं तो हमारा सॉल्व करना थोड़ा इजी हो जाएगा। अब 4.8 को हम फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे तो न्यूमरेटर में दोनों नंबर्स आ जाएँगे और यहाँ डेसिमल के बाद एक डिजिट है तो डिनोमिनेटर में वन के बाद आएगा एक ज़ीरो। तो अब हमें 48 बाई टेन को 10 से डिवाइड करना है। अब यहाँ फ्रैक्शन है तो 10 को भी हम लिख देते हैं 10 बाई वन। अब इन दोनों फ्रैक्शंस को डिवाइड करने के लिए हम फर्स्ट फ्रैक्शन को ऐसे ही लिख देंगे। डिवाइड के जगह हम करेंगे मल्टीप्लाई और यहाँ आएगा सेकेंड फ्रैक्शन का रेसिप्रोकल। रेसिप्रोकल मतलब इसका उल्टा, तो 10 बाई वन का उल्टा हो जाएगा 1 बाई टेन। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करने के लिए हम न्यूमरेटर्स को साथ में मल्टीप्लाई करेंगे और डिनोमिनेटर्स को साथ में मल्टीप्लाई कर देंगे, तो हमें मिल गया 48 बाई हंड्रेड। अब क्वेश्चन डेसिमल में गिवन था तो आंसर को भी डेसिमल में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो देखो यहाँ डिनोमिनेटर में तीन डिजिट है और न्यूमरेटर में दो ही डिजिट है, तो अगर हमें न्यूमरेटर में भी तीन डिजिट मिल गए तो हम इसे इजीली डेसिमल में कन्वर्ट कर पाएंगे। तो 48 को हम लिख देते हैं 048। तो अब हमें तीन डिजिट मिल गए तो इसको डेसिमल में कन्वर्ट कर लेते हैं। अब यहाँ वन के बाद दो जीरोस हैं तो इसको डेसिमल में कन्वर्ट करने के लिए हम न्यूमरेटर में दो डिजिट के आगे डेसिमल पॉइंट लगा देंगे, तो हमें मिल गया 0.48। तो इसका आंसर हमें मिल गया 0.48।